हे दोस्तो वेलकम बैक तो दिस वीडियो और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आप MX Player के किसी भी मूवी को वेफ सीरीज को या फिर प्रोग्राम को अपने स्मार्ट टीवी में किस तरीके से कास्ट कर सकते हैं तो जैसा आप देख रहे हैं फिलहाल मैंने अपने फोन से स्क्रीन शेरिंग करी है अपने स्मार्ट टीवी में और मेरे फोन का स्क्रीन आप स्मार्ट टीवी में भी देख सकते हैं तो जब हम यहां पर इस तरीके से MX Player में जाते हैं और किसी भी मुवी को प्ले करने की कोशिस करते हैं तो आप कुछ देख सकते हैं कुछ इस तरीके का यहां पर आपको एक एर्र देखने के लिए मिलता है जो मुम्वी है वो मेरे फॉन पर प्ले हो रहे है बट आपको टीवी में आपको अब देख सकते हैं आपको ब्लैक इस और स्क्रीन दिख रही है तो आप देक रहा हैं कि MX Player के अपलिकेशन पर वीडियो चल रहा है तो गाइस सबसे पहले आपको करना किया है कि आपको अपने स्मार्टफोन के किसी भी ब्राउजर में आ जाना है तो यहां पर मैंने Google Chrome open कर लिया है तो गाइस आप देख रहा है यहां पर मैंने MX Player की जो ओफिसिल वेब साइट है इसको अपने Google Chrome में open कर लिया है आप यहां पर जितने भी Series हैं Movie हैं यह सब यहां पर देख सकते हो और अभी दिसेंटली आश्रम 3 रिलीज हुई है तो अगर मैं आश्रम 3 को प्ले करना चाहता हूँ तो मैं saimpli यहां पर इसको टिक करूंगा जैसे ही मैं यहां पर प्ले करता हूँ तो आप देख सकते हैं screen प्लेख प्लेख करको करना है को कुरटेशन फिलहाल करना ने दुन कर दिया है जो ज़ियु आप टीवी पर देख सकते हैं। किसान बैट के enjoy कर सकते हैं तो गाइस मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको useful लगा होगा informative लगा होगा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को like जरूर करिएगा बाकि अगर आपको चैनल पसंद आया तो इस चैनल को subscribe कर लिजेगा क्योंकि इस तरीके के वीडियो मैं ब